Hello guys and welcome back to Shikha classes. इस वीडियो में हम wuthering Heights novel जिसे लिखा है Emily Bronte ने, इसके मेन कैरेक्टर्स को डिस्कस करेंगे। जैसा हम सभी जानते हैं कि Emily Bronte और जो दो और ब्रॉन्टे सिस्टर्स थीं, वो लोग अपने ओरिजिनल नेम से कभी नहीं लिखती थी। सो Emily Bronte का पेन नेम था एलिस बेल। ये नॉवेल फर्स्ट ऑफ ऑल 1847 में पब्लिश हुआ था। उस वक्त की सोसाइटी को दिखाता है और ज़्यादा ये एक गॉथिक फिक्शन है। सबसे पहले हम ये फैमिली ट्री देख लेते हैं जिसमें जो मेन दो फैमिलीज इस स्टोरी में इन्वॉल्व्ड हैं उनके बारे में जान लेते हैं और उनके रिलेशंस को समझ लेते हैं। First is the family of Earnshaws and second is the family of Lintons. Earnshaw, Mr and Mrs Earnshaw के दो बच्चे रहते हैं, Catherine Earnshaw and Hindley Earnshaw. Mister Earnshaw एक बार लिवरपूल के ट्रिप पे गए होते हैं, वहाँ से लौटते वक्त उन्हें एक अनाथ बच्चा मिल जाता है जिसे वो अपने घर ले आते हैं और वो चाहते हैं उसे अपने बेटे की तरह ही पालना। उसका नाम वो Heathcliff रखते हैं। Heathcliff नाम वो रखते वो उसे बहुत प्यार भी करते पर उसे Earnshaw title नहीं देते। Heathcliff उस बच्चे का नाम भी होता है और उसका सरनेम भी होता है। मिस्टर एंड मिसेस Linton के दो बच्चे होते हैं, Edgar Linton उनका बेटा है और उनकी बेटी का नाम है Isabella Linton. बाद में चल के Catherine Earnshaw Linton से शादी करती है और उनकी एक बेटी होती है Cathy. उस बेटी को जन्म देने के कुछ ही घंटों बाद Catherine मर जाती हैं। Isabella Linton Heathcliff से शादी करती है और उनका एक बेटा होता है Linton Heathcliff. Hindley Earnshaw Francis से शादी करते हैं और उनका भी एक बेटा होता है Hareton Earnshaw. बाद में चल के Cathy पहले Linton से शादी करती है और Linton के मरने के बाद उसे Hareton पसंद आने लगता है और नॉवेल के लास्ट में वो Hareton से शादी कर लेती है। Earnshaws का जो घर होता है, जो उनकी हवेली होती है, उनका जो एस्टेट होता है, उसका नाम है Wuthering Heights और Lintons का जो हवेली होता है उसका नाम है थ्रश क्रॉस ग्रैंज। एक लेडी है एलन Nelly डीन जो बेसिकली Hindley के उम्र की होती है। स्टोरी जब शुरू होता है उस वक्त दिखाया जाता है कि Nelly Dean Thrushcross Grange की हाउस कीपर हैं। 1801 का टाइम है, Lockwood आते हैं थ्रश क्रॉस ग्रैंज घर को रेंट पे लेते हैं और वहीं पे उनकी मुलाकात Nelly डीन से होती है। वो अपने मकान मालिक Heathcliff से मिलने Wuthering Heights जाते हैं और वहाँ पे उन्हें कुछ अजीब से लोगों से मिलने को मिलता है और कुछ अजीब सी चीज़ें उन्हें फील होती हैं। तब वो वापस थ्रश क्रॉस ग्रैंज जाके Nelly डीन से सारी बातें जानने की कोशिश करते हैं और तब ये Earnshaws और Lintons की पूरी कहानी 30 साल पहले से सुनाना शुरू करती है Nelly डीन। इन सारे कैरेक्टर्स के अलावा एक कैरेक्टर Joseph का है जो कि Wuthering Heights में 60 साल से काम कर रहा होता है। एक डॉक्टर केनेथ है जो Hindley के फ्रेंड भी हैं, गिमर्टन में वो प्रैक्टिस करते हैं और जब भी इलनेस की कोई बात है तो उनका जिक्र होता है, वो आते हैं वहाँ पे इलाज करते हैं। वो थोड़े रफ टाइप के आदमी दिखते हैं पर बेसिकली वो एक बहुत ही ऑनेस्ट पर्सन हैं।
Zillah एक सर्वेंट है Heathcliff का, जो Catherine के मरने के बाद से Heathcliff के लिए काम करता है। Lockwood के साथ वो बहुत काइंडली बिहेव करता है, लेकिन वो Cathy की मदद नहीं करता। Cathy Catherine की और Edgar Linton की बेटी हैं, उसकी मदद नहीं करता। उसके दो रीजंस है। पहला कि Cathy खुद भी काफ़ी एरोगेंट स्वभाव की, बहुत उग्र स्वभाव की, उसे बहुत गुस्सा आता है, इरिटेटेड हो जाती है। और दूसरा, Heathcliff ने इंस्ट्रक्ट किया होता है उसे कि वो Cathy की मदद न करे। Mr. Green Edgar Linton का लॉयर रहता है, पर एक्चुअली वो बहुत करप्ट रहता है। Edgar Linton उसे कहते हैं कि तुम मेरे विल को इस तरह से चेंज कर दो कि थ्रशक्रॉस ग्रैंज का कभी भी मालिक Heathcliff ना बन सके, कभी भी वो इस प्रॉपर्टी को इनहेरिट ना करे। पर जैसा मैंने बोला वो करप्ट पर्सन है, तो वो पैसे लेकर के Heathcliff के साइड हो जाता है और इनफैक्ट वो रोकेगा कैसे Heathcliff को इस प्रॉपर्टी को इनहेरिट करने से, वो उसकी और मदद करता है थ्रशक्रॉस ग्रैंज Heathcliff के नाम करने में। The main character of this novel is Heathcliff. जैसा मैंने आपको शुरू में बताया, Mr Earnshaw लिवरपूल के ट्रिप से लौटते वक्त इस अनाथ बच्चे को देखते और उसे अपने घर ले आते हैं। अपनी वाइफ यानी मिसेस Earnshaw के मरने के बाद वो Heathcliff पे और भी ज़्यादा ध्यान देते हैं, इनफैक्ट अपने बेटे से भी ज़्यादा ध्यान उसी पर देते हैं। और इस वजह से Hindley Earnshaw को बहुत जेलसी फील होती है उसके प्रति और वो Heathcliff को काफ़ी मारता है, पीटता है, टॉर्चर भी करता है। Catherine से लेकिन Heathcliff का एक बहुत स्ट्रॉन्ग बॉन्ड बन जाता है, शायद उन दोनों के बीच एक बहुत गहरा प्यार भी हो जाता है। Catherine जो उसे प्यार भी करती है फिर भी उससे शादी नहीं करती क्योंकि शायद वो लो सोशल स्टेटस का पर्सन है। और जब वो Edgar Linton से मिलती है तो उसकी ब्यूटी, उसकी स्टाइल से काफ़ी अट्रैक्टेड हो जाती है और उससे उसकी सगाई हो जाती है। हालांकि वो Nelly डीन से ये कहती है कि मैं प्यार कहीं ना कहीं Heathcliff से ही करती हूँ, लेकिन मैं उसके सोशल स्टेटस की वजह से, उसके लोअर क्लास की वजह से उससे शादी नहीं कर सकती। Heathcliff इन बातों को सुनता है पर आधा अधूरा, और उसे कुछ कंफ्यूजन हो जाता है। वो गुस्से में उस जगह को छोड़ करके चला जाता है। और जब तीन साल बाद वो वापस आता है तो उसका रूप एकदम बदला हुआ रहता है। वो बहुत रिवेंजफुल एटीट्यूड के साथ आता है, इस दोनों फैमिली को, Lintons एंड Earnshaws को बर्बाद करने के इरादे से आता है। और इसलिए लास्ट होते होते उसने दोनों प्रॉपर्टी को अपने नाम कर लिया होता है और उस पूरी दोनों फैमिली को बर्बाद कर चुका होता है। बच जाते हैं तो दोनों घर के सिर्फ दो बच्चे। Catherine Earnshaw Mr Earnshaw की ये बेटी हैं जो Heathcliff से प्यार करती है और Heathcliff भी इससे बहुत प्यार करता है। नॉवेल में इसका इंट्रोडक्शन तब हुआ जब ये मर चुकी हैं। Lockwood Wuthering Heights आए लैंडलॉर्ड Heathcliff से मिलने और तभी इतना स्नो गिरने लगता है कि मजबूरन उसको उस रात वहीं रुकना पड़ता है। और Wuthering Heights के जिस रूम में वो रुका होता है वो रूम बेसिकली पहले Catherine Earnshaw का कमरा रहता है। उनके डायरीज को जब वो पढ़ता है तब पहली बार हमें Catherine का इंट्रोडक्शन होता है उस नॉवेल में।
इस नॉवेल में ऐसा दिखाया गया है कि Catherine कहीं ना कहीं अनश्योर हैं कि वो Heathcliff के जैसी है या उसके जैसा बनना चाहती हैं या वो Edgar Linton के जैसा है और उनके ही जैसा रहना चाहती हैं। और अपने नेचुरल लव, अपने प्यार Heathcliff को छोड़ करके वो Edgar से शादी करती हैं। कहीं ना कहीं ये इस बात को दिखाता है कि वो अपनी इच्छाओं को, अपना नेचर, अपना जो उनका इनर इंस्टिंक्ट था उसको छोड़ करके वो सोसाइटी के सामने सरेंडर कर देती है। Edgar Linton स्टोरी में उसका इंट्रोडक्शन होता है as a child in the Linton family जो थ्रश क्रॉस ग्रैंज में रहता है। उसके स्टाइल, उसके मैनर्स Heathcliff के ठीक उल्टे होते हैं और दोनों में से कोई भी एक दूसरे को पसंद नहीं करता। उसके हाई सोशल स्टेटस के कारण ही Catherine उससे शादी करती है और Catherine का Edgar से शादी करने का ये स्टेप ही सबके लिए बर्बादी की वजह बनता है। Edgar Catherine से बहुत प्यार करता और Catherine अपनी बच्ची को जन्म देने के कुछ ही घंटों बाद मर जाती है, तो जो उनकी बेटी है Cathy, उसे भी वो बहुत ज़्यादा प्यार करता है, बहुत प्रोटेक्टिव है उसको लेकर के। एलन Nelly डीन, उन्होंने Earnshaws के तीन जनरेशन को सर्व किया है और Lintons के दो जनरेशन को सर्व किया है। वो अपने आप को Hindley के फोस्टर सिस्टर मानती हैं क्योंकि Nelly की मदर ही Hindley की नर्स भी रहती हैं। शुरू में वो Wuthering Heights के एस्टेट में काम करती है Earnshaws के लिए और वहाँ के आसपास के लोकल लोग कुछ खास पढ़े लिखे नहीं हैं, पर उसके बावजूद इन्होंने अच्छी पढ़ाई लिखाई की है। और थ्रश क्रॉस ग्रैंज में भी ये काफ़ी दिन रही हैं। ये काफ़ी मैनर्ड है। She is referred to as Ellen just to show respect. वैसे जो लोग उनसे काफ़ी क्लोज है वो उन्हें Nelly बोलते हैं। स्टोरी के मैक्सिमम पोर्शन को इन्होंने ही नैरेट किया है। Basically Nelly Dean Mr Lockwood को पूरी कहानी सुना रही होती हैं। Isabella Linton Edgar Linton की बहन रहती हैं और इन्हें Heathcliff जब तीन साल बाद लौट कर आता है अपने रिवेंजफुल एटीट्यूड के साथ, उस वक्त Heathcliff को देख करके इन्हें एक इन्फैचुएशन होता है, एक अट्रैक्शन होता है। Catherine लाख समझाती है उसे कि नहीं, Heathcliff से शादी करना तुम्हारे लिए डिजास्ट्रस हो सकता है। Edgar भी अपनी बहन Isabella को बहुत मना करते हैं, लेकिन उसके बावजूद वो Heathcliff के साथ भाग जाती है। रिजल्ट वही होता है, काफ़ी डिजास्ट्रस। शादी के कुछ ही दिन बाद उन दोनों के बीच काफ़ी प्रॉब्लम्स होने लगते हैं। Heathcliff उसे बहुत बैडली ट्रीट करता है, उसे पीटता भी है और तब जाकर एक दिन वो वहाँ से भाग जाती है, साउथ लंदन चली जाती है। लंदन में वो अपने और Heathcliff के बेटे को जन्म देती है जिसका नाम वो Linton रखती हैं। अपने मरने से पहले वो अपने बेटे को अपने भाई के हवाले सौंप कर जाती हैं, यानी कि Edgar Linton को देकर जाती हैं। तो Isabella का कैरेक्टर स्टूपिड कैरेक्टर भी है और करेजियस कैरेक्टर भी है। जब सबके समझाने के बावजूद वो अपने अट्रैक्शन को ज़्यादा वैल्यू देती है, वजन देती है और Heathcliff से शादी कर लेती है, तो यहाँ पे एक स्टूपिड कैरेक्टर को दिखाया जा रहा है। जब वो Heathcliff के साथ से मार भी खाती है, उसके टॉर्चर्स को सहती है, तो कहीं ना कहीं उसे कायर, कावर्ड दिखाया गया है। लेकिन फाइनली जब वो प्रेग्नेंट होती है, वो वहाँ से भाग जाती है, तब उसे करेजियस वुमन दिखाया गया है। Hindley Earnshaw, Catherine का बड़ा भाई है। बचपन से ही वो Heathcliff को काफ़ी बुली करता है, काफ़ी टॉर्चर करता है। इनफैक्ट एक बार उसे ऊपर बंद भी कर दिया होता है। इसलिए बचपन से Heathcliff के माइंड में उसके प्रति एक रिवेंजफुल एटीट्यूड होता है। Mr Earnshaw के मरने के बाद जब Heathcliff अपनी यूनिवर्सिटी की पढ़ाई ख़त्म करके अपनी वाइफ फ्रांसिस के साथ वापस wuthering heights रहने आता है तो वो Heathcliff की हैसियत उस घर में एक नौकर के बराबर कर देता है। लेकिन Hindley की वाइफ जब मर जाती हैं, उसके बाद वो एक अल्कोहलिक हो जाता है, वो एक गैम्बलर भी बन जाता है और अपने बहुत सारे पैसे को वो गैम्बलिंग में बर्बाद कर चुका होता है। जब Heathcliff तीन साल बाद वापस एक रिच पर्सन बनकर आता है तो वो Heathcliff को बड़ी इज्जत से अपने घर पे रखता है और अपना पूरा wuthering heights उसके पास गिरवी रख देता है और बदले में उससे पैसे लेता है। एक बार Hindley Heathcliff को मारने की भी कोशिश करता है और तब Heathcliff उसे बहुत पीटता है। Catherine के मरे हुए एक साल भी नहीं होते और उसकी भी मृत्यु हो जाती है और वो अपनी सारी प्रॉपर्टी Heathcliff के पास गिरवी रखा होता है, इसलिए उसके बेटे Hareton के लिए कुछ भी नहीं बचता, वो कुछ भी छोड़कर नहीं जाता है। Hareton Earnshaw, Nelly Dean इसे रेज करती है लेकिन ज़्यादा दिनों तक नहीं। उसके फादर के मरने के बाद Heathcliff उसे अपनी तरह से रेज करता है। Hareton Hindley का बेटा है और इसलिए Heathcliff उसे वैसे ही ट्रीट करता है जैसे Hindley ने Heathcliff को कभी ट्रीट किया था। वो उसे पीटता है, टॉर्चर करता है और Hareton को पढ़ने भी नहीं देता। Hareton मुश्किल से सिर्फ अपना नाम लिख सकता है, इसकी हैसियत घर के नौकर के बराबर होती है और जो वो भाषा यूज़ करता है वो भी एक लोकल डायलेक्ट है। उस घर का एक सर्वेंट है Joseph, वो बिल्कुल उसी तरह की भाषा यूज़ करता है। उसे पता भी नहीं होता, लेकिन उसे अपने जायदाद से बेदखल करने वाला Heathcliff ही होता है। देखने में वो बिल्कुल अपनी आंट Catherine के जैसा है और इस वजह से Heathcliff उसे अवॉइड करने की कोशिश करता है। Cathy Linton, Edgar Linton और Catherine की ये बेटी हैं। ये बहुत ही हाई स्पिरिटेड करेजियस गर्ल हैं जिसे अपने पेरेंट्स की हिस्ट्री के बारे में कुछ पता नहीं होता है। लेकिन Cathy बहुत ईगर होती है थ्रशक्रॉस ग्रैंज के हिस्ट्री को जानने के लिए। एक रीडर को उस पर गुस्सा भी आता है जब वो Hareton को अपने से इन्फीरियर समझती है क्योंकि वो पढ़ा लिखा नहीं होता है। उसे मजबूरी में Linton से शादी करनी पड़ती है, Heathcliff उसे फोर्स करता है, लेकिन Linton के मरने के बाद वो Hareton से प्यार करती है और उसी से फाइनली शादी भी करती है। Linton Heathcliff, Isabella Linton और Heathcliff का बेटा रहता है। अपने लाइफ के शुरू के बारह साल वो साउथ ऑफ इंग्लैंड में अपनी माँ के साथ बिताया होता है, पर उसके बाद Isabella अपने मरने से पहले अपने बेटे को यानी Linton को अपने भाई Edgar Linton को सौंप कर मर जाती है।
बाद में Heathcliff आता है और क्लेम करता है कि Linton Heathcliff मेरा बेटा है और इसलिए ये मेरे साथ रहना चाहिए। He is a very weak child, लेकिन कैरेक्टर वाइज वो बहुत ही सेल्फिश है, क्रूएल है, बिल्कुल Heathcliff के जैसा, और फिजिकल देखने में वो अपनी माँ Isabella के जैसा दिखता है। Linton Heathcliff अपने फादर Heathcliff के प्रेशर में आकर के Cathy Linton को बोलता है कि वो उससे शादी कर ले और शादी हो भी जाती है। कुछ ही दिनों बाद ट्यूबरक्लोसिस की वजह से उसकी मृत्यु हो जाती है। मिस्टर Lockwood इस स्टोरी का फर्स्ट नैरेटर वही है। चैप्टर फोर तक उसने नैरेट किया है और उसके बाद की स्टोरी Nelly डीन ने नैरेट की है। वो शुरू में थ्रशक्रॉस ग्रैंज आता है सोसाइटी से बचकर एकांत में अकेले रहने के लिए, लेकिन बाद में उसे लगता है कि नहीं, सोसाइटी के साथ ही रहना बेटर है और इसलिए वो वापस लौट कर चला जाता है। फ्रांसिस Hindley की वाइफ रहती है और Hareton Earnshaw की माँ रहती हैं। ये बहुत अच्छे घर की लड़की रहती है क्योंकि बहुत नेक स्वभाव रहता है उनका, हालांकि थोड़ी सी सिली भी रहती हैं। सो गाइज, ये था character description of the novel Wuthering Heights written by Emily Bronte. Hope आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए हों। फिर भी कोई डाउट्स रह गया हो, feel free to mention it in the comment box below, या फिर आप मेरे Facebook पेज पर मैसेज भी कर सकते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। See in the next video with a new topic. Till then keep smiling, have wonderful days, and if you like the video hit the like button, share this video with your friends, और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बगल के बेल आइकन को प्रेस कीजिए। जैसे ही मैं नया वीडियो डालूंगी आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। Thanks for watching.